पता है, आज मुझे खिचड़ी पे एक कहानी याद आ गई जो कि मेरी नानी मुझे सुनाती थी बचपन में। क्या आप सुनना चाहेंगे? ओके। तो एक लड़का था, अपनी माँ के साथ रहता था। एक दिन क्या हुआ, सुबह उठा तो उसके पेट में बड़ा दर्द था। तो उसकी माँ ने बोला कि जाके वैद्य जी को दिखा लो। वैद्य जी का घर उसके गांव से थोड़ा दूर था। तो वो गया वैद्य जी को दिखाने। वैद्य जी ने उसे देखा और उसको बताया कि किस कारण हुआ है और तुम ये ये दवाइयाँ ले लेना। थोड़ा उसने दवाई दिया उसको और बोला कि घर जाके आज खाना मत खाना, खिचड़ी खा लेना। तो उसने बोला कि खिचड़ी ये क्या होता है? तो बोला तुम्हें इससे कोई मतलब नहीं है, बस तुम जाके माँ से बोल देना कि खिचड़ी हमको चाहिए, डॉक्टर ने बोला है, वैद्य जी ने बोला है। तो बोले ठीक है। अच्छा, अब वो सोच रहा था कि भाई बहुत गहरी बात है ये खिचड़ी। तो रास्ते में वो खूब रटते रटते आ रहा था ना, और जैसे कि बच्चों की थोड़ी आदत होती है तो वो चलते चलते खूब तेजी तेजी से उसे याद कर रहा था। खचड़ी खचड़ी खिचड़ी खिचड़ी खाचड़ी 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 खाचड़ी, ऐसे करते करते वो उसके मुख से वो खाचड़ी खाचड़ी निकलने लगा। इतने में उधर एक किसान वो बाजरे की खेती किया था, तो उसमें वो चिड़िया उड़ा रहा था। उसके बाजरे की फसल को चिड़िया खा ले रही थी, तो वो चिड़िया उड़ा रहा था। और इधर ये लड़का अपने ध्यान में बढ़िया मस्ती में जा रहा था, बोलते बोलते खाचिड़ी खाचिड़ी खाचिड़ी। तो वो किसान को बड़ी गुस्सा आई। उसने सोचा कि ये कौन है जो इधर चिड़ियों को ऐसे बोल रहा है, मैं तो उड़ाते उड़ाते परेशान हो गया हूँ और ये कह रहा है खा चिड़ी खा चिड़ी। इसको बड़ी गुस्सा आई तो इसने झट से सर उठा के इधर उधर देखा और उसके बाद उस लड़के को पकड़ लिया। बोला इधर आओ, ये तुम क्या कर रहे हो? मैं इतने मेहनत से इसे उड़ा रहा हूँ, तुम कह रहे हो खा चिड़ी खा चिड़ी। और वो उसने उसको मारना चला। जब वो मारने के लिए चला तो ये डर गया। फिर इसने बोला माफ कर दीजिए मुझे, माफ कर दीजिए, मैं ऐसा कुछ नहीं चाहता था, आप जो कहेंगे वही मैं कहूंगा। तो वो बोला कि हाँ हाँ ठीक है, तो तुम बस यही बोलना, उड़ चिड़ी उड़ चिड़ी उड़ चिड़ी। तो उसने बोला ठीक है। अब वो वहां से चला और बोलते बोलते उड़ चिड़ी उड़ चिड़ी उड़ चिड़ी ऐसे ऐसे। इतने में उधर एक बाघ आया। बाघ के पास एक बहेलिया पक्षियों को पकड़ने के लिए दाना डाला था और जाल बिछाया था।
अब ये अपनी मस्ती में उधर से जा रहा था, उड़ चिड़ी उड़ चिड़ी उड़ चिड़ी उड़ चिड़ी। अब बहेलिया सोचा कि है ये क्या, इतने में इसकी आवाज से चिड़िया जो बैठने वाली थी उसके जाल में फंसने वाली थी वो उड़ गई। अब उसको बहुत गुस्सा आई, उसने तुरंत इसे पकड़ा और बोला कि मैं इतने देर से दाना डाल के बैठा था कि अब मेरे जाल में फंसेंगी चिड़िया और तुम इसे उड़ा दिए, अब मैं मैं तुम्हारी बहुत पिटाई करूँगा। फिर उसको वो मारने चला, तो उसने बोला अच्छा मुझे माफ कर दीजिए, आप जो कहेंगे मैं वही बोलूँगा। तो बोला अच्छा ठीक है, तो अब तुम ये बोलो कि आते जाओ फंसते जाओ, आते जाओ फंसते जाओ। बोला ठीक है। अब ये उसके पास से आगे बढ़ा और अपने मन में बोल रहा है, आते जाओ फंसते जाओ, आते जाओ फंसते जाओ, आते जाओ फंसते जाओ। इतने में उधर से चोरों का एक दल जो कि अपना पूरा गुट बना रहे थे कि आज हम किसी धनाढ्य व्यक्ति के यहाँ चोरी करेंगे, और वो लोग उधर से जा रहे थे। तो उन्होंने सुना ये क्या बोल रहा है, आते जाओ फंसते जाओ, आते जाओ फंसते जाओ। तो वो उनको लगा कि इसे कैसे पता चल गया हमारे काम के बारे में। उन्होंने जल्दी से उसे पकड़ लिया, बोले ये क्या कर रहे हो तुम, तुम चाहते हो कि हम लोग फंस जाएँ? और ऐसा करके वो लोग उसे मारने चले। फिर वो जल्दी से हाथ जोड़ के बोला कि मुझे माफ कर दीजिए, जो आप कहेंगे मैं वही बोलूँगा। तो उसने बोला कि ठीक है, अब की बार तुम ये बोल लो कि ये रखाओ और ले जाओ, ये रखाओ और ले जाओ, ये रखाओ और ले जाओ। तो बोला कि ठीक है। अब ये वहाँ से फिर आगे बढ़ा, अब बोल रहा है ये रखाओ और ले जाओ, ये रखाओ और ले जाओ, ये रखाओ और ले जाओ। अब इसके माइंड में ये बात चल रही थी, इतने में उधर से उस गाँव के मुखिया की मृत्यु हो गई थी। तो वो लोग उनकी अंतिम संस्कार के लिए उनके लाश को लेके जा रहे थे। इतने में उस किसी ने सुना कि ये कह रहा है ये रखाओ और ले जाओ। तो एक बुजुर्ग को बड़ी गुस्सा आई कि ऐसे तो हम इतने मातम में डूबे हुए हैं और ये कह रहा है कि इसको रखाओ और ले जाओ। अब उन्होंने उसे पकड़ लिया और उसके बाद बोला कि ये क्या तुम बोल रहे हो, तुम्हें समझ में नहीं आता। खूब उसको मारने चले। तो फिर वो हाथ जोड़ने लगा, हाथ जोड़ के गिड़गिड़ाने लगा। इसने बोला कि माफ कर दीजिए, आप जो कहेंगे मैं वही बोलूँगा। तो उस बुजुर्ग ने बोला कि हाँ तुम ये बोलो कि भगवान ऐसा दिन किसी को ना दिखाए, भगवान ऐसा दिन किसी को ना दिखाए। तो ये बोला ठीक है। अब ये वहाँ से आगे बढ़ा। अब आगे बढ़ा तो एक घर में शादी के कार्यक्रम की तैयारियाँ चल रही थी। अब वहाँ से ये गुजर रहा था तो इसने बोला कि ऐसा दिन किसी को ना दिखाए, ऐसा दिन किसी को ना दिखाए। तो वहाँ पे जो एक माई बैठी थी तो उसको बड़ी गुस्सा लगी कि अरे हमारे यहाँ तो शादी विवाह का समय है और इतनी तैयारियाँ चल रही चल रही हैं, इतना शुभ समय है और ये बोल रहा है ये समय किसी को ना दिखाए। तो उस माई ने उसको तुरंत पकड़ा और बोला कि सुन, ये तुम क्या बोल रहे हो, ऐसा दिन किसी को ना दिखाए, ऐसे बोलना है। उसने उसे तुरंत पकड़ लिया और उसको मारने चली। इतने में फिर ये गिड़गिड़ाने लगा, हाथ जोड़ने लगा, माफ कर दीजिए माँ जी, मुझे माफ कर दीजिए, मुझे माफ कर दीजिए, मुझसे गलती हो गई, आप जो कहेंगी मैं वही कहूँ। तो आ, माई ने बोला कि ठीक है, तुम ऐसा बोलो कि ऐसा दिन सबको नसीब हो, ऐसा दिन सबको नसीब हो, ऐसा दिन सबको नसीब हो। तो बोला ठीक है। अब वो फिर और आगे चला। जब और आगे चला तो उसके मुख से यही निकल रहा था, ऐसा दिन सबको नसीब हो, ऐसा ऐसा दिन सबको नसीब हो। इतने में एक बच्चा उधर बहुत रो रहा था, बहुत रो रहा था, बहुत परेशान था और उसकी माँ उसको बहुत कोशिश कर रही थी समझाने की, बहुत कोशिश कर रही थी चुप कराने की, लेकिन वो चुप ही नहीं हो रहा था। तो उसके कान में ये आवाज आई कि ऐसा दिन सबको नसीब हो, ऐसा दिन सबको नसीब हो। तो वो कह रही है अरे यहाँ मेरा बेटा रो रो के इसका बुरा हाल हो रहा है, ये कुछ खाया पिया नहीं है और ये कह रहा है कि ऐसा दिन सबको नसीब हो। तो उसने उसको तुरंत पकड़ा और बोली कि ये क्या, तुम ऐसे क्यों कह रहे हो। तो उसे मारने चली तो बोला, हाथ जोड़ लिया झट से, बोला माँ जी मुझे माफ कर दीजिए, मुझे माफ कर दीजिए, आप जो कहेंगी मैं वही कहूँ। माई जो थी वो बोली कि हाँ ठीक है, तुम ऐसे बोलो कि ये भी सूख जाए, जल्दी से सूख जाए। तो बोला कि ठीक है। अब वो आगे बढ़ा और अब उसके मन में चल रहा था ये सूख जाए, जल्दी से सूख जाए, ये सूख जाए, जल्दी से सूख जाए। अब इतने में आगे जब जा रहा था तो सड़क के किनारे एक माली अपने खेत में पेड़ लगा रहा था। तो उसके कान में ये आवाज आई, ये सूख जाए, वो भी सूख जाए। अब उसको बड़ी गुस्सा लगी, बोला कि अरे मैं यहाँ इतनी मेहनत से खाद पानी डालकर पौधा तैयार कर रहा हूँ कि ये बढ़े पनपे और ये कह रहा है ये भी सूख जाए, वो भी सूख जाए। उसको बड़ी गुस्सा लगी। वो जल्दी से लंबे कदम बढ़ा के आया सड़क पे और इससे बोला सुनो, ये तुम क्या कर रहे हो, एक झापड़ लगाने का मन हो रहा है, ये भी सूख जाए वो भी सूख जाए, ये क्या। फिर ये डर गया। तो ये बोला कि माफ कर दीजिए मुझे, मेरा ऐसा कुछ नहीं कहने का मतलब था, आप जो कहेंगे मैं वही करूँ। तो उसने बोला हाँ हाँ ठीक है, तो तुम ऐसे बोलो कि इधर भी लग जाए उधर भी लग जाए, सब तरफ लग जाए। तो बोला ठीक है। अब ये वहाँ से चला, आगे बढ़ा और ये बोल रहा था इधर भी लग जाए उधर भी लग जाए, सब तरफ लग जाए। तो इतने में एक घर में आग लगी हुई थी। अब उधर सब लोग पानी डालने के लिए दौड़ रहे थे, परेशान हो रहे थे, कोई बाल्टी से डाल रहा था, कोई कहीं से ला रहा था पानी।
और ये अपने मस्ती में चला आ रहा है, इधर भी लग जाए उधर भी लग जाए, सब तरफ लग जाए। तो इतने सारे लोग वहां भीड़ इकट्ठा थी, आ, उन लोगों ने सुना तो कहे अरे ये कौन है, यहाँ हम सब बुझाने के पीछे पड़े हैं, यहाँ ये कह रहा है इधर भी लग जाए उधर भी लग जाए सब तरफ लग जाए। तो वो लोग जल्दी से उसको पकड़े और बोले बोले कि देखो ये कितना बेकार इंसान है, इसको जरा भी हमदर्दी नहीं है कि यहाँ पे आग लगी है तो हमें इसको बुझाना चाहिए, उल्टे ये बोल रहा है यहाँ भी लग जाए वहां भी लग जाए और हर तरफ लग जाए, सब तरफ लग जाए। तो ऐसा करते हैं आज इसको मार मार के खिचड़ी बना देते हैं। और ऐसा करके जैसे वो लोग मारने चले उसे, उसने झट से हाथ जोड़ लिया। उन्होंने बोला कि बस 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 मुझे मत मारिए, मुझे मत मारिए, मुझे जाने दीजिए, मैं जान गया मुझे क्या बोलना है, मैं जान गया मुझे क्या बोलना है। फिर वो खिचड़ी खिचड़ी शब्द रटता हुआ फिर जाके घर पहुंचा। अगर आपको अपने जीवन की कोई ऐसी घटना या ऐसी story याद आ गई हो मेरी इस कहानी को सुनकर, तो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। और आपको कैसी लगी मेरी ये story आप जरूर बताइए। साथ ही मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।